नमस्कार मैं हूँ यासमीर सुशान सिंग राजपूत एक ऐसे उभरते अभिनेता जो अपने करियर को बुलंदियों पर ले जाना चाहते थे जिनने फिल्मों के अलावा भी हर तरहा की जानकारी रखने का शौक था जिन्होंने कई सपने देखे थे सुशान सिंग हमारे बीच नहीं है लेकिन उनकी वो बाते उनकी खुआहिश हमारे बीच याद बन कर रह गई है जो उन्होंने कुछ वक्त पहले शेयर की थी जिन्हें वो पूरा करना चाहते थे चलिए उनके उन सपनों से आपको रूबरो करवाते हैं हवाई जहाज उडाना सिखना जिसके लिए उन्होंने बोईंग 737 फिक्स्ट बेस फ्लाइट स्टिमुलेटर नाम से एक ऐसी मर्शीन खरी दी जिसमें बैठ कर ऐसा ही लगता है मानों हवाई जहाज उड़ रहा हूँ आइरन मैन ट्राइथलन के लिए ट्रेनिंग करना बाए हाथ से क्रिकेट मैच खेलना मोर स्कोर्ड सीखना बच्चों को अंतरिक्ष के बारे में जानकारी देना किसी चांपियन के साथ टेनिस खेलना चार बार ताली बजा कर कुशप करना एक हफते तक मंगल ब्रिहस्पती और शनीग्र और चांद के चक्कर काटना एक ब्लू होल में जाना डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करना एक हजार पेड लगाना अपने दिल्ली कॉलेज ओफ इंजियरिंग के हॉस्टल में एक शाम गुजारना सौ बच्चों को इसरो या नासा की वर्क्शॉप में भेजना कैलाश पर मेडिटेशन करना किसी चांपियन के साथ पोकर खेलना अपनी पहली किताब लिखना यूरोप के एक रिसर्च संस्थान जाना नॉर्दन लाइट्स की तस्वीर बनाना जिसमें आस्मान में कई रंगों की रोश्टी दिखाई देती है नासा की एक और वर्क्शॉप में शामिल होना छे हफ़ते में सिक्स पैक आप्स बनाना के नोट्स में तैरना कंप्यूटर गेम्स की प्रोग्रामिंग सीखना एक हफ़ते किसी जंगल में रहना वैदिक जियोतिश शास्त्र समझना दिजनी लैंड जाना लीगों में जाना जहां ग्रेविटेशनल वेव्स पर रिसर्च होती है घोडे का पालन पोशन कर उसे बढ़ा करना कम से कम दस अलग तरह की डान सीखना मुफ्ट सिक्षा के लिए काम करना एक पाव़फुल टेलिस्कोप से एंडरोमिडा गैलेक्सी को देखना क्रिया योग सीखना अंटार्क्टिका जाना और्तों को सेल्फ डिफेंस यानी आत्मरक्षा की ट्रेनिंग देने में मदद करना एक धदकते वे ज्वालमुखी की फोटो लेना खेती करना सीखना बच्चों को डांस सिखाना दोनों हातों से तीर चलाने वाला तीर अंदाज बनना रेस्निक हैलिडे द्वारा लिखी गई फिजिक्स की पूरी किताब पढ़ना पॉलिनेशन यानी पैसिफिक ओशिन में एक जगा है जहां की भाषा को पॉलिनेशन कहा जाता है उसे समझना अपने पसंदीदा पचास गानों की गिटार कॉर्ड सीखना किसी चैंपियन के साथ शत्रंज खेलना एक लंबगिनी कार खरीदना वियना में सेंट स्टिफन के गिरजागर में जाना साइमाटिक्स के एक्सपेरिमेंट करना छात्रों को इंडियन डिफेंस फोर्स के लिए तयारी करने में मदद करना स्वामी विवेका नंद पर एक डॉक्यूमेंटरी बनाना सर्फिंग करना सीखना तीजी से आगे बढ़ रही टेखनलोजी और आर्टिफिशल इंटेलिजन्स में काम करना अफ्रेकन ब्राजिलियन मार्शल आर्ट सीखना ट्रेन से युरोब घूमना ये कुछ ऐसे सपने हैं जिन में से कुछ सुशान्त ने पूरे कर लिया हैं तो कई पूरे करने बागी थे उनके सपनों की लिजब देखकर ही पता चलता है कि सुशान्त जिन्दगी को खुल कर जीना चाते थे चीजों को जानने की इच्छा रखते थे फिर कई सवालों की तरह अपने सपने भी आज सुशान्थ हमारे बीच छोड़ गए